हेलो एवरीवन, WAVE CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के द्वारा आज हम लोग offline क्लास का टाइम टेबल जानेंगे जो नया अभी शुरू होने वाला है। अभी दो चार दिन के अंदर भी शुरू होगा और कुछ बैचेज कुछ दिनों के बाद होगा। तो आपके इन्फॉर्मेशन के लिए सब बैचेज का टाइमिंग और डेट आपको बता दे रहे हैं ताकि आपको इन्फॉर्मेशन आप तक रहे कि कब कौन सा बैच शुरू हो रहा है और उसके हिसाब से आप offline क्लास को ज्वाइन कर सकें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो अभी सबसे जो प्राइमरी बैच है ये न्यू ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम का बैच है। न्यू ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम का बैच है। इसमें 10 एम से 2 पीएम, 10 एम से 2 पीएम ये क्लास डेली चल रहा है। ठीक है, 10 एम से 2 पीएम ये क्लास डेली चल रहा है और ये स्टार्ट हुआ है 7 फरवरी से। ठीक है, 7 फरवरी से बैच ऑलरेडी रनिंग है, लेकिन अभी आज शायद 9 या 10 तारीख है तो ज़्यादा ये इसमें कुछ हुआ नहीं है। 2-3 दिन क्लास का गैप है, 7 तारीख से स्टार्ट हुआ है और जो भी पढ़ाया गया है उसको रिकॉर्ड करके रखा हुआ है। तो जो भी बच्चे न्यू ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं और ट्वेल्थ में एक अच्छा एजुकेशन आप लेना चाहते हैं, अगर आप masaurhi में पढ़ रहे हैं, प्रॉपर ये इन्फॉर्मेशन masaurhi के आसपास के बच्चों के लिए है, तो अगर आप एलेवेंथ में इंग्लिश मीडियम के आप स्टूडेंट रहे हैं और इधर उधर किसी भी कारण से आप भटकते रह गए और अच्छे से एलेवेंथ को आप नहीं पढ़ पाए, तो अभी भी आपके पास एक अच्छा समय अपॉर्चुनिटी आपको मिल रहा है कि आप WAVE CLASSES से जुड़िए। सुबह में 8 एम से 8 एम से 10 एम पे एलेवेंथ क्लास का हीट सेक्शन या जो भी और पे पेपर है फिजिक्स में हीट सेक्शन शुरू होने वाला है। ठीक है, कल से शुरू होने वाला है। तो जो बच्चे का एलेवेंथ भी छूट गया है और वो चाहते हैं कि हम फ्यूचर के लिए, भविष्य के लिए अपना एक बेस स्ट्रॉन्ग लेके जाएं और एलेवेंथ का कुछ अगर टॉपिक रह गया है तो उसको भी कवर कर लें, तो WAVE CLASSES अभी भी आपको वो अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि आप एलेवेंथ क्लास का अगर आपका कुछ सेक्शन बाकी है तो आप 8 से 10 में ज्वाइन करके उसको कवर अप कर सकते हैं। अब बाकी एलेवेंथ अगर आप पढ़ लिए हैं ठीक ठाक से और ट्वेल्थ में आप अच्छा इंस्टीट्यूट को खोज रहे हैं, जिस इंस्टीट्यूट में आप पढ़ रहे थे अगर वहाँ से आप संतुष्ट नहीं हैं, आपको वहाँ के पढ़ाई से मतलब कोई ज़्यादा विशेष प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो आप हमारे साथ एक बार जुड़ के देखिए। आप offline क्लास में आइए, आपको सिलेबस पढ़ाया जाएगा, आपको बताया जाएगा, अगर अच्छा लगे तो ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी डेमो क्लास चल रहा है, 7 फरवरी से स्टार्ट हुआ है, टाइमिंग आपको दिखा हुआ है और ये क्लास डेली चलेगा। ठीक है, ये फर्स्ट बैच है जो इंग्लिश मीडियम का है। ठीक है, एलेवेंथ वालों के लिए बता दिए कि एलेवेंथ का कुछ टॉपिक पढ़ना है तो 8 से 10 में आप ज्वाइन कर सकते हैं। ट्वेल्थ का एक नया बैच आने वाला है, न्यू ट्वेल्थ का न्यू बैच आएगा, न्यू बैच ये आ रहा है 18 फरवरी से। ठीक है, 18 फरवरी के बाद डेट हम कंफर्म कर लेते हैं।
सेकेंड जो बैच है वो स्टार्ट हो रहा है 18 फरवरी से। एक सेकेंड मैं चेक कर ले रहा हूँ। हाँ, सेकेंड बैच 18 फरवरी से शुरू हो रहा है, 18 फरवरी 2022। इसका समय है 8 ए एम से 12 पी एम। ठीक है, कुछ बच्चे जो, जिनको लग रहा है कि ये 7 का फरवरी से जो बैच स्टार्ट हुआ है उसमें कुछ क्लास मिस हो गया है, तो बस 7 दिन के गैप पे, 10 दिन के गैप पे आपको 18 फरवरी से एक नया बैच दिया जा रहा है। और जब आप इस बैच के, मतलब, बराबर में आ जाइएगा तो आप ये दोनों बैच को मिला दिया जाएगा। तो स्टार्टिंग में आप 18 फरवरी से एक नया बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, एकदम बेसिक से फ्रेश स्टार्ट दिया जाएगा। और जो बच्चे जिनका पढ़ाई लिखाई एकदम रेगुलरिटी मेंटेन है वो 7 फरवरी वाला बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ अभी सिलेबस नहीं पढ़ाया गया है, तो आप इसमें ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप इसमें ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, एलेवेंथ का भी आप टाइमिंग आपको बता दिया गया। कुछ बच्चे स्पेशल डिमांड पे आते हैं कि हमको फिजिक्स करना है, केमिस्ट्री करना है, बायोलॉजी करना है, तो उनके लिए भी है। रेगुलर बैच में ही आप स्पेशल सब्जेक्ट को ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत रिस्ट्रिक्शन नहीं लिया लगाया गया है कि आपको ऑल सब्जेक्ट का क्लास करना जरूरी है। आपको जो पेपर लगता है उस पेपर को आप कर सकते हैं। हम फिजिक्स का यहाँ पे टाइम लिख दे रहे हैं। स्पेशल फिजिक्स का जो बैच होगा ट्वेल्थ, ट्वेल्थ स्पेशल फिजिक्स का जो बैच है, ये एक तो रेगुलर बैच जो चल रहा है जो 7 फरवरी से स्टार्ट हुआ है, इसमें 11 ए एम से 12 पी एम इस टाइमिंग पे चल रहा है। ठीक है, और इसका एक सेकेंड बैच स्टार्ट होगा ट्वेल्थ स्पेशल फिजिक्स का 18 फरवरी से स्टार्ट होगा। इसका टाइमिंग रहेगा साढ़े आठ A M to ten P M. ठीक है, स्पेशल फिजिक्स के लिए फ्रॉम 18 फरवरी। तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप इसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपका इन्फॉर्मेशन है। अब बाकी मैथ फिजिक्स, मैथ केमिस्ट्री और बायोलॉजी का आपको क्लास करना है तो जो रेगुलर बैच में जो टाइमिंग होगा उस टाइमिंग पे आप आके कर सकते हैं। इसके बाद न्यू ट्वेल्थ का इंग्लिश मीडियम का इन्फॉर्मेशन आपको हो गया। जो हिंदी माध्यम वाले बच्चे हैं, न्यू ट्वेल्थ हिंदी माध्यम इनके लिए साढ़े सात एम से साढ़े ग्यारह एम तक रेगुलर क्लास दिया जा रहा है ऑल सब्जेक्ट का, ऑल पेपर का। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं हिंदी माध्यम वाले बच्चे। देखो मसौढ़ी में जो एजुकेशन मिल रहा है ना, उससे बहुत आगे लेवल का एजुकेशन हम लोग दे रहे हैं। अगर आप WAVE CLASSES के बारे में नाम जानते हैं केवल, आपको पता नहीं है कि इसमें क्या पढ़ाई हो रहा है या क्या चल रहा है, तो आपको एक बार हम बोलते हैं कि एक बार आपको आना चाहिए और आके यहाँ पे डेमो क्लास करिए। आपको चार दिन पाँच दिन का क्लास का टाइमिंग दिया जाएगा, उसमें आपको एक लेवल का पता चलेगा कि बाकी जगह पे हम जहाँ पे पढ़ रहे थे और जब यहाँ पे आए तो क्या फ़र्क है। फ़र्क देखने का चीज़ होता है, आप पढ़ाई चीज़ है, पढ़ाई है, पढ़िएगा, देखिएगा, समझिएगा तो आपको खुद पता चल जाएगा। तो जितने भी masaurhi के आसपास के बच्चे हैं, अगर चाहते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन लेके हम आगे बढ़ें, अब भविष्य में हमको जॉब मिल जाए, वो भी आसानी से जॉब मिल जाए, तो उसके लिए केवल और केवल मेहनत करना पड़ेगा और सही डायरेक्शन में मेहनत करना पड़ेगा। बिना मेहनत के कुछ नहीं होगा। कोई हवाबाजी करते रहे कि हम तुमको ये करवा देंगे, आईआईटी निकलवा देंगे, मेडिकल निकलवा देंगे, कोई भी चीज़ निकलवा देंगे, तो बोलने से नहीं निकलता है। आपको अगर एक सीक्वेंस में एक प्रॉपर टाइमिंग और प्रॉपर डायरेक्शन के साथ अगर आपको गाइड किया जा रहा है और आपको मेहनत कराना सिखाया जा रहा है, मेहनत आपको करवाया जा रहा है, तो आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। और वैसा एक माहौल हम देने का कोशिश कर रहे हैं WAVE CLASSES में कि आसपास के masaurhi के जितने भी बच्चे हैं वो एक अच्छे क्वालिटी एजुकेशन को प्राप्त करें और भविष्य में अपने लाइफ में सेटल हो जाएं, करियर को बनाएं। ठीक है, तो जितने भी हिंदी माध्यम के बच्चे हैं, इंग्लिश माध्यम के बच्चे हैं, किसी भी संस्थान में आप पढ़ते हैं, अगर आपको लगता है कि इस पढ़ाई से हमारा काम नहीं चलने वाला है, तो आप WAVE CLASSES से जुड़िए। आपका जो सिलेबस हम लोग पढ़ाते हैं प्योर एनसीईआरटी पढ़ाते हैं। इलेवन ट्वेल्थ का जो सिलेबस है फिजिक्स केमिस्ट्री का, खासकर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, मैथ का तो एक्स्ट्रा भी बुक होता है, तो आपको एनसीईआरटी फॉलो कराया जाता है। आप कहीं भी अगर इलेवेंथ क्लास पढ़े होंगे तो आप देखिएगा, सोच के अपने मन में सोचिएगा कि आपका जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का जो टीचर थे जो आपको पढ़ाए थे, क्या कभी एनसीईआरटी से कोई सवाल कराए या एनसीईआरटी का कोई न्यूमेरिकल पढ़ाए? अगर पढ़वाए तो कितना पढ़ाए, क्या उतना ही तुमको करना चाहिए था या उससे आगे करना चाहिए था? तो कहीं से भी अगर कमी लगता है तो केवल एक बार आप WAVE CLASSES में आइए। हम पूरा उम्मीद करते हैं ऐसा कि आप आइएगा तो हम आपके भरोसे पे खड़े उतरेंगे। पूरे पूरे एनसीईआरटी आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाया जाएगा, एक अच्छे लेवल से, एक अच्छे अंडरस्टैंडिंग से आपको सिखाया जाएगा, ताकि आपको बोर्ड के एग्जाम में तो कोई दिक्कत नहीं हो, आप प्लस में बोर्ड प्लस लेवल हो। किसी भी कंपटीशन में इलेवेंथ ट्वेल्थ के साइंस से, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, मैथ से अगर सवाल आता है तो आप उस बना, उसको बनाने के लायक ऐसे बने, उस लेवल पे हम आपको पढ़ाएंगे। तो केवल बोर्ड लेवल नहीं पढ़ाया जाएगा, आपको बोर्ड प्लस लेवल पढ़ाया जाएगा। ठीक है, तो आप हम लोग से जुड़ सकते हैं। मार्केट के हिसाब से हम लोग का फी थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि हम लोग मेहनत करते हैं। अब मेहनत करते हैं तो देखिए ज़्यादा हम लोग क्वांटिटी नहीं पढ़ाते हैं। ऐसा नहीं आपको मिलेगा कि WAVE CLASSES में 500 बच्चा पढ़ रहा है, ऐसा आपको नहीं मिलेगा। WAVE CLASSES में 100 बच्चा का बैच है, 50 बच्चा का बैच है, सवा सौ तक का बैच है, उससे ज़्यादा नहीं बनेगा। ठीक है, लेकिन फी हम लोग का जो आसपास आप लोग देखते हैं फी, उससे दुगना फी हम लोग कम से कम चार्ज करते हैं। और उसका रीजन बस यही है कि हम अगर 50 बच्चा को भी अगर पढ़ा रहे हैं ना, तो एक जिम्मेवारी है कि इस 50 बच्चा का फ्यूचर अच्छा हो।
आप फ्यूचर कब अच्छा होगा? जब हम लोग ये ऑनेस्टी से काम करेंगे, इस बच्चा पे हम पूरा अपना समय देंगे, इसके ग्रोथ के बारे में हम सोचेंगे, समझेंगे, उसके हिसाब से उसको मेहनत करवाएँगे, तभी यह पचास बच्चा आगे के लिए तैयार हो पाएगा। और 500 बच्चा को हम पढ़ा रहे हैं और ध्यान किसी पे हम दे नहीं पा रहे हैं, तो ये 500 बच्चा का अपने से जो पढ़ लेगा, अपने से जो पढ़ेगा वो 5 से 10% बच्चा होगा, बाकी 90% बच्चा इसमें बर्बाद हो जाएगा। तो हम ऐसा काम नहीं कर सकते हैं। आप हम सामान का दुकान खोलने नहीं खोल के बैठे हैं यहाँ पे कि आइए सामान खरीदिए और जाइए। यहाँ पे एजुकेशन मिल रहा है, एजुकेशन एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का चीज़ होता है। अगर हम आपके साथ बेईमानी कर दें, आप पे मेहनत ना करें, तो कल होके आपको पता चलेगा कि हम इनसे पढ़े थे और ये हमारे साथ सही नहीं किए, हमको जो पढ़ाना चाहिए था वो नहीं पढ़ाए, जिसके वजह से हम आज लाइफ में पीछे हट गए हैं या पीछे हो गए हैं। तो ऐसा मौका हम आपको नहीं मिलेगा। आप इलेवेंथ एट क्लास से हम लोग क्लास चला रहे हैं, एट से ट्वेल्थ तक। अगर जो भी बच्चा आपको हम लिख के दे सकते हैं स्टाम्प पेपर पे कि एट से ट्वेल्थ तक कोई बच्चा यहाँ पे पढ़ ले वेब क्लासेस में, कहीं भी कोई भी कंपटीशन को फेस करने के लिए एकदम रेडी रहेगा। उसका बेस इस तरह से स्ट्रांग रहेगा कि कहीं पे लड़ने के लिए उसको भेज दिया जाए तो मैदान छोड़ के नहीं भागेगा, वो लड़ने के लिए तैयार रहेगा। इस लेवल पे हम आपको बना देंगे। हम ये नहीं कहते कि हम आपका आईआईटी निकलवा देंगे, ऐसा नहीं हम बोलते हैं। आपको हम एक रास्ता दिखाएँगे, उस पर हम मेहनत भी करवाएँगे। होना ना होना वो आपके मेहनत पे डिपेंड करता है, केवल टीचर नहीं करवा सकता है। तो कोई हवाबाजी नहीं होगा। आपको जो एक्चुअल चीज है, एक्चुअल फैक्ट है, उस पर हम बात करेंगे। अगर आपको लगता है कि हम लोग में कुछ ईमानदारी है, हम लोग में मेहनत है, हम लोग मेहनत करते हैं, तो आप वेब क्लासेस से जुड़िए और अपने कैरियर को सेट करिए, ठीक है। तो ये ट्वेल्थ का हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का बात हुआ। ट्वेल्थ क्लास में स्पेशल फिजिक्स, हिंदी मीडियम का स्पेशल फिजिक्स का अगर बात करें तो आप साढ़े सात से बैच मॉर्निंग में ज्वाइन कर सकते हैं स्पेशल फिजिक्स का। इसका चार्ज होगा थर्टी फाइव हंड्रेड। मैं बाहर मार्केट में आप देखिएगा तो पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ रुपया में आपको, आपको हर पेपर का पढ़ाई टीचर मिल जाता है जो पढ़ा देता है। लेकिन नहीं, हम लोग, हम जो चार्ज करेंगे आपसे वो थर्टी फाइव हंड्रेड करेंगे। और ये भी एक न्यूनतम चार्ज है, मिनिमम चार्ज है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो एक मिनिमम फी में आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो हज़ार दो हज़ार के चक्कर में आप अपना भविष्य को मत बेच दीजिए। बाद में आपको हज़ार दो हज़ार का कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं होता है, लेकिन जब समय निकल जाएगा और आपसे कुछ नहीं मिलेगा, आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, आपके अंदर कुछ टैलेंट नहीं है कि हम कुछ कर पाएँ, तो इस सब पैसा धरा का धरा रह जाएगा, कोई फायदा का नहीं है। तो हज़ार दो हज़ार रुपया नहीं देखना है, पढ़ाई देखना है कि कौन आदमी तुम पे कितना मेहनत कर रहा है, किससे तुम्हारा ग्रोथ हो रहा है, उसके हिसाब से क्लास ज्वाइन कीजिए, ठीक है। तो जो भी बच्चे इस वीडियो को देखेंगे या देख रहे होंगे, इस बात को मानिएगा कि वेब क्लासेस से आप जुड़िए। यहाँ पे आपको फुल ऑनेस्टी के साथ पढ़ाया जाएगा, आपको जो सिलेबस है उसको पूर्णतः कवर कराया जाएगा, आप कहीं भी लड़ने के लिए तैयार हो पाइएगा, ऐसा आपका फॉर्मेशन हम लोग देंगे, ठीक है। अब थोड़ा बात कर लेते हैं जूनियर क्लास का। एक कोर्स इस साल लॉन्च कर रहे हैं हम, जिसका नाम है प्री फाउंडेशन।
प्री फाउंडेशन बैच। देखिए, प्री फाउंडेशन बैच शुरू करने का एक लॉजिकल रीजन हमको महसूस हुआ, इसलिए शुरू किया गया। जो eight nine eight nine ten ये तीन क्लास के लिए शुरू हो रहा है, एट नाइन टेंथ क्लास के लिए। जो भी बच्चे भविष्य के लिए अच्छा प्रिपेयर कर रहे हैं, कुछ बड़ा सोच रहे हैं, कोई आईआईटी के बारे में सोच रहा है, कोई मेडिकल के बारे में सोच रहा है, किसी और साइंस से रिलेटेड अगर आपका स्ट्रीम है और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स से लेके अगर आपको किसी क्षेत्र में जाना है तो जनरली या तो बच्चा इंजीनियर या मेडिकल बनता है, नर्स बनता है, पॉलिटेक्निक करता है, ये सब कुछ कुछ के लिए, केवल आईआईटी और मेडिकल इसमें नहीं है। साइंस से रिलेटेड एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, जिसमें साइंस से सवाल आता है, उस सब बच्चा के लिए एट नाइन टेंथ क्लास के लिए एक प्री फाउंडेशन बैच लॉन्च किया जा रहा है, जो कि एडवांस लेवल का होगा। ठीक है, एडवांस लेवल का होगा। ये एडवांस लेवल का क्लास करने से फायदा क्या मिलेगा कि अगर आपका भविष्य ये है या कुछ हायर एजुकेशन आपको लेना है, अच्छी क्वालिटी के साथ जॉब करना है, ज्यादा पैसा कमाना है, अच्छा नौकरी करना है, तो आपको ये एडवांस लेवल का जो बैच है ये आपको बहुत बेनिफिट देने वाला है फ्यूचर के लिए। तो जो गार्जियन हो या बच्चे हो जो इस वीडियो को देख रहे हैं, इस अपने बच्चे, अगर आपके बच्चे सीबीएसई में इंग्लिश मीडियम से पढ़ रहे हैं, एट नाइन टेन क्लास में पढ़ते हैं, तो आप इनको प्री फाउंडेशन में WAVE CLASSES में एडमिशन कराइए, आपको बहुत फायदा होगा, आपके बच्चे का बहुत फायदा हो जाएगा। फी थोड़ा ज़्यादा लगेगा, एट क्लास का फी होगा एट थाउजेंड, नाइन्थ क्लास का फी होगा नाइन थाउजेंड और टेंथ क्लास का फी होगा टेन थाउजेंड। पढ़ाई जो होगा वो एनसीईआरटी बुक से नहीं होगा, एक बुक आता है एमटीजी का आता है, पियर्सन का बुक आता है, जिसको हम प्री फाउंडेशन, इसका बुक का नाम है एमटीजी का प्री फाउंडेशन बुक, जो केवल और केवल डिजाइन किया गया है आईआईटी और मेडिकल के लिए। ठीक है, तो ये बुक फॉलो होगा और इसका अच्छा खासा सिलेबस होता है। एट नाइन टेंथ बच्चा अगर प्री फाउंडेशन एमटीजी या पियर्सन का बुक से पढ़ लेता है, आप विश्वास मानिए कि उस बच्चा को कहीं भी भेज दीजिए ना, किसी से भी लड़ लेगा, उतना उसके पास पावर डेवलप हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगा। कहीं पे भविष्य में पढ़ाई कर रहा तो ऐसा नहीं होगा कि उसको कभी दिक्कत हो रहा है, खुद से पढ़ के समझने के लायक वो बच्चा बन जाएगा। तो उस देखिए, आप लोग स्कूल में बीस हजार, पचास हजार, लाखों रुपए खर्च करके अपने बच्चा को एडमिशन कराते हैं, हम आपको आठ दस हजार रुपया में आपका बच्चा का भविष्य बहुत स्ट्रांग बना रहे हैं। तो आप अपने बच्चे को WAVE CLASSES से जोड़िए, आपका भविष्य बेहतर होगा। ठीक है, तो इस प्री फाउंडेशन के बारे में आपका एक इंफॉर्मेशन है। एक इंफॉर्मेशन और देंगे कि अभी टेंथ का एग्जाम होने वाला है, सीबीएसई का आधा हो गया है, आधा होगा, और जो बिहार बोर्ड है उसका भी एग्जाम अभी होने वाला है फरवरी में ही। तो एक सात मार्च से, सात मार्च 2022, सात मार्च 2022 से पॉलिटेक्निक, पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल जो नर्सिंग का कोर्स है, एक जूनियर इंजीनियरिंग का कोर्स है और पैरामेडिकल नर्सिंग का कोर्स है, जिसमें G N M A N M आता है। अगर इसका आप फॉर्म भरना चाहते हैं और चाहते हैं कि जूनियर इंजीनियर टेंथ के बाद या ट्वेल्थ के बाद हम बने पॉलिटेक्निक करके या नर्स बने पैरामेडिकल करके, तो 7 मार्च 2022 से वेब क्लासेस में बैच शुरू होगा। लेकिन ये बैच हिंदी मीडियम में नहीं होगा, केवल और केवल इंग्लिश मीडियम का बैच होगा, ठीक है, केवल और केवल इंग्लिश मीडियम का बैच होगा। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं इंग्लिश मीडियम के बैच। इसका फी जो होगा ये छः हज़ार रुपया होगा, छः हज़ार इसका फी डिजाइन किया गया है। तो जो भी कोर्स आपको इन्फॉर्मेशन में भी दिया गया, अगर आप इस कोर्स से रिलेटेड कुछ भी आप करना चाहते हैं तो हम लोग साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। अगर ये इन्फॉर्मेशन लगता है कि किसी के पास हमको पहुंचा देना चाहिए, अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं और आपको लगता है किसी इन्फॉर्मेशन को किसी बच्चे के पास शेयर कर देना चाहिए, तो आप इसको शेयर करना जरूरी समझें, क्योंकि अच्छा चीज़ को जितना जोर शोर से आप प्रचारित कर सकते हैं कीजिए, क्योंकि अच्छा चीज़ हर जगह पे नहीं मिलता है। झूठ का प्रचार बहुत जल्दी होता है, सच का प्रचार होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो आप सच को प्रचार करने में अपना थोड़ा योगदान दीजिएगा, ठीक है। तो थैंक यू.